अस्सलाम एवरीवन, फ़ातिमा इज़ here. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे और अपनी लाइफ बहुत ही अच्छे से स्पेंड कर रहे होंगे। Welcome back to my channel and welcome back to my new video. आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है फॉर दी बेकर्स, जो Prefesstional हैं, जो ट्रेंड हैं, जो अभी आ, सीखना चाह रहे हैं। फॉर ऑल ऑफ़ यू के जो आज की वीडियो के थंबनेल से आप लोगों को आइडिया हो गया होगा कि आज मैं आप लोगों से शेयर करूंगी detail experience regarding how to crumb coat the cake. तो ये मेरा एक ऑर्डर है जो कि जिसमें मैंने फोर बेंटोज़ रेडी करने हैं और सोचा आप लोगों से detail video regarding crumb coat जो है वो शेयर की, क्योंकि crumb coat is the basic of the cake. अगर आप लोग जो है वो अच्छा crumb coat करते हैं तो बहुत अच्छा आपकी जो स्ट्रक्चर अगर अच्छा होगा तो बाहर से भी केक अच्छा लगेगा। तो वेरी इंपॉर्टेंट जो आपका ये स्टेप होता है crumb coat. तो मैंने ये चार बेंटोस को crumb coat करना है आप लोगों के सामने करूँगी। फ्लेवर इज़ चॉकलेट लोटस और आप लोगों के सामने ही फ़ज अंदर मैंने फ़ज की रेसिपीज़ अवेलेबल मैं लिंक डाल दूँगी। और बाहर से मैं ganache से कवर कर रही हूँ, इसको crumb coat कर रही हूँ और अंदर मैंने फ़ज दी है। जब मैंने ये फ़ज और ganache की वीडियो शेयर की थी तो तब मैंने आप लोगों से शेयर किया था कि जो ganache है उसका जो टेक्सचर है थोड़ा हार्ड होता है और जो फ़ज है वो थोड़ी सॉफ्ट होती है, वो अंदर लेयरिंग के अंदर जाती है। तो मैंने उस जो बनाई थी वो इसी ऑर्डर में यूज़ कर रही हूँ। तो मैंने बस आप लोगों के सा, सामने जो है वो सबसे पहले मैंने स्टार्ट किया है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले लाइक कर दें अगर आप लोगों को मेरा ये आज का जो वीडियो अच्छी लग रही है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर ओपिनियन बताएं। तो वीडियो की तरफ आ जाते हैं। वीडियो इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. मैंने काफ़ी टिप्स और एक्सपीरियंसेस बताने हैं आप लोगों को। इसमें सबसे पहले जब लेयर करें आप उसको सोक करें, इतना ज़्यादा सोक ना कर दें कि वो बैठ जाए नीचे वाला केक। तो आपने क्या करना है, नॉर्मली स्टार्टिंग में जब मेरा इतना एक्सपीरियंस नहीं था तो मैंने अपनी तरफ से, क्योंकि कस्टमर कहते हैं हमें फुल मॉइस्ट चाहिए, फुल मॉइस्ट चाहिए, लेकिन एक बैलेंस वे से आप लोगों को crumb coat करना चाहिए। जैसे कि मैंने बेंटो एक केक आप लोगों से शेयर किया था डिटेल में कि बेंटो के अंदर आपका कितना जाता है सोकिंग मटेरियल, सोकिंग मतलब लिक्विड हो गया। मैं लोटस मिल्क के साथ, मतलब मिल्क के अंदर मैंने थोड़ा सा लोटस मिला दिया तो वो सही मिक्स ही नहीं हुआ क्योंकि दूध थोड़ा ठंडा था, सोकिंग के लिए मैंने लिया था तो वो मिक्स नहीं हुआ, इसलिए आप लोगों को नज़र आ रहा होगा शायद ये क्रीम है या वो क्या चीज़ है, तो वो लोटस प्रॉपर मिक्स नहीं हुआ इसके अंदर। तो मैंने बस फिर सोक किया मिल्क के साथ, ठीक है। मिल्क से ज़रा जो है वो ये ज़्यादा सोकीनेस बहुत अच्छी आ जाती है। तो आपने सोक इतना करना है कि बस वो थोड़ा सा आपको पता चल जाए कि ये फिंगर्स डिप करके आप चेक करें, टच करके देखें कि आपको थोड़ा शो हो रहा है, बस उतना आपने डिप करना है। और मैं आपको इसकी मेजरमेंट भी बताती हूँ। ऑलमोस्ट बेंटो के अंदर जो है ना फोर्टी एम एल तक जो है वो जाता है आपका सोकिंग लिक्विड जो भी है, ठीक है, जितनी भी लेयर्स अंदर। उसके बाद फ़ज है तो अंदर वाला आपका जो फ़ज है वो इतना ज़्यादा नहीं डालते क्योंकि जो है वो केक जो है वो एक लिमिटेड लेवल तक ज़्यादा फ़ज डाल देंगे तो जो केक है ना वो बैठने का इशू होता है क्योंकि चॉकलेट हैवी होती है। और अगर आप क्रीम यूज़ कर रहे हैं तो अंदर ऑलमोस्ट सिक्सटी ग्राम तक यूज़ करेंगे, ठीक है। तो सेम इसी तरह ही बस सॉक करते जा रही हूँ मैं और उसको मैंने एक और टिप जो मैंने अंदर लोटस यूज़ किया है, लोटस स्प्रेड, ठीक है, आ, उसको मैंने सॉस में कन्वर्ट करने के लिए उसके अंदर थोड़ा सा ऑयल डाला डाला थोड़ा सा, ठीक है। ऑलमोस्ट अगर मैंने तीन टेबल स्पून लिया है तो एक टेबल स्पून मैं ऑयल डाल दूँगी, तो उससे जो इसकी कंसिस्टेंसी है थोड़ी रनी हो जाएगी, तो अंदर उसको फिल करना आसान हो जाएगा। टेस्ट में कोई डिफरेंस नहीं आएगा, उसको आप जब खाएंगे बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा, लेकिन ये एक ट्रिक है, आप उसमें ज़रूर ऑयल मिक्स करें, ठीक है। बस ये आप लोगों के सामने मैं मिक्स करती जा रही हूँ। और एक एक और टिप है कि जब आप इसको crumb coat कर रहे हैं, क्रम जो स्पॉन्जेस हैं वो वन डे बिफ़ोर जो है वो इसको बेक करके रखें, ठीक है, और रैप करके फ्रीज़र में इसको फ्रीज़ कर दें, ठीक है। इससे केक बहुत ही मॉइस्ट होता है और उसको हैंडल करना आसान होता है। और नंबर टू, जब इसको रेडी करें, crumb coat करें तो वो भी एक दिन पहले करें, मतलब फ़ाइनल फ्रॉस्टिंग या प्लास्टर जो आपने करना है वो आफ्टर, जिस दिन आपने केक या जो ऑर्डर आपका जाना है उस दिन आप लोग उसका फ़ाइनल प्लास्टर करें, ठीक है। आ, तो इस वजह से ये छोटी छोटी टिप्स होती हैं जिसकी वजह से केक जो है वो फिसल जाता है। ऑन the spot हम स्पॉन्जेस बेक कर रहे होते हैं, उसको लेयर कर रहे हो और फ्रोस्ट कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से केक आपका जो है वो बैठ जाता है और स्लिप हो जाता है। तो कस्टमर को होता है कि जो हमें ऑन the spot चाहिए या एक दो दिन पहले, एक दिन पहले ऑर्डर कर रहे होते हैं, तो बहुत आप ऐसे ऑर्डर लें ही ना, क्योंकि उन्हें बताएं कि हमारा कस्टमाइज़ काम है तो आप हमें तीन के दिन पहले जो है वो ज़रूर आप ऑर्डर करें। एंड the spot जो है वो फिर ज़ाहिर है फिर इशू होता है, आजकल तो वैसे ही टेम्परेचर है। तो ये मेरे बेंटूज़ की बकेट्स जानी थी, तो मैंने उसके लिए फिर ये मैंने चार बेंटूज़ जो है वो रेडी की है, आप लोगों के सामने ही बल्कि रेडी कर रही हूँ। सारा उसको ganache से कवर करती जा रही हूँ और अंदर जो है ये टू लेयर्स में जाएगा। ये ऑलमोस्ट हाफ़ पाउंड से ज़्यादा ही है क्योंकि चॉकलेट का वेट होता है इस वजह से। तो बस इसको मैं कवर करती चली हूँ। और आपने फाइनल जो इसकी क्रम कोटिंग है वो इतनी नीट करनी है कि बस वो क्रम्स ना आए, ठीक है। इतना इतना आपने करना है कि साइडों पे जहाँ जहाँ पे आपको केक नज़र आ रहा है, आ, केक का जो स्पॉन्ज नज़र आ रहा है उसको आपने आ, पैलेट नाइफ़ के साथ, ये जो केक नाइफ़ है उसके साथ जो है वो आपने उसको बिल्कुल चॉकलेट के साथ कर लेना है। इतना ज़्यादा वाला भी नहीं करना, ना इतना कम करना है, बस ये, बस आपकी क्रम कोटिंग अच्छी हुई होगी और एक दिन पहले करके रखी होगी ना तो आपका केक जो है वो सेट हो चुका होगा। और जब केक सेट होगा तो आपकी जो फाइनल ऊपर वाला जो फ्रॉस्टिंग है ना वो बेस्ट होएगी। ये आप एक दफ़ा ट्रिक करके देखें, अगर आप ऑन the spot करते जाएंगे ना तो it create issues, ठीक है। अब ये मैंने फोर इंच का ही आ, क्योंकि बेंटो फोर इंच में रेडी होते हैं तो फोर इंच का ही मैंने केक बोर्ड लिए हैं चारों के नीचे, ठीक है। और बस नीचे मैंने दूसरे बोर्ड लगाए हैं, वो टेप के साथ मैंने चिपका दिए क्योंकि फिर ना ज़रा मेरे से मैनेज करना मुश्किल होना था। अब मैं इसी तरह इसको चिल करने के लिए रख दूँगी और फिर जब इसको फ़ाइनल प्लास्टर करने के बाद फिर मैं उठा के जब आगे जाके रखूँगी ना, बकेट्स जब असम्बल करूँगी आपको नेक्स्ट वीडियो में, तो फिर मैं आपको आपको बताऊंगी कि नीचे से मैंने उसके नीचे केक बोर्ड है, ठीक है। जैसे ये मेरे पास अब बड़ा बोर्ड नहीं था, एक तो मैंने ये पाँच इंच के बोर्ड के ऊपर चार इंच का एक बोर्ड रख लिया है, ठीक है। बस ये इसी तरह ही आपने अंदर मैं फ़ज लगा रही हूँ, बाहर से फ्रोस्ट करती जा रही हूँ ganache के साथ। तो आपने एक और बात, जब ये आपने फ्रॉस्टिंग करनी है और हमेशा जब भी आप लोग केक को crumb coat करके रखें तो उसको रैप करके रखें या उसको जो है वो बॉक्स में डाल के रखें। अगर तो चॉकलेट है उसको रैप करके रख दें और अगर तो क्रीम वाला है तो फिर ज़रा बॉक्स में डाल के रख दें। एक तो वो नमी नहीं आएगी, दूसरा उसके क्योंकि और फ्रिज में रखना, कभी फ्रीज़र में केक नहीं आपने रखना। अगर तो वो चॉकलेट है तो फिर तो कोई इशू नहीं होगा, फिर आप रैप करके उसको फ्रीज़र में रख सकते हैं। लेकिन अगर आप क्रीम केक रेडी करें तो फिर आपने जो है वो आपका केक तबाह हो जाएगा। आप उसको फ्रिज में थोड़ा फ्रिज तेज़ करके तो उसको रख दें ताकि जो है वो आप उसको जो है वो नॉर्मल टेम्परेचर मिलता रहे रादर देन, क्योंकि क्रीम जो होती है ना, क्रीम एक एयर क्रिएट करके हमने विप की होती है तो वो फिर इशू करती है। तो इसी तरह मैंने वन बाय वन जो है वो सारे चारों बेंटोज़ आप लोगों के सामने ही जो है वो बस सौ करती जा रही हूँ और करती जा रही हूँ। आपने कहना ये <laughs> पागल हो गई है, बस करती जा रही है, क्या क्या करती जा रही है। मैंने फोर बेंटोज़ हैं जो कि मेरी बकेट्स में जाने हैं, तो crumb coat कर रही हूँ आप लोगों के सामने। आज का topic is all about the crumb coat, इसलिए मैंने डिटेल में कुछ चीज़ें और एक्सपीरियंस बताई हैं कि आपने फ्रिज फ्रीज़र में नहीं रखना केक और इसको कवर करके रखें, डायरेक्टली ना रखें। नमी होती है, चाहे chocolate cake है उसको आप डायरेक्टली फ्रीज़र में भी नहीं रख सकते, फ्रिज में भी नहीं रख सकते, रैप कर दें या बॉक्स के अंदर रखें। दूसरा, एक दिन पहले crumb coat करके रखें ताकि वो पूरी रात सेट हो जाए और जब सेट हो जाए तो आपका जो फाइनल प्लास्टर हो वो बहुत ही अच्छा हो, आपका जो जो है ना बिल्कुल शार्प है जिसके साथ। तो जो आप टेम्परेचर भी देखें, क्योंकि टेम्परेचर जो है ना आजकल बहुत ही ज़्यादा इशू हो रहा है। ये crumb coat तो मैंने बाहर कर लिया था, मैंने सोचा चॉकलेट है कोई इतना मसला नहीं होगा, तो बहुत ही हैंडल हो गया था। लेकिन जब मैं फ़ाइनल प्लास्टर करूँगी ना तो वो फिर मैं इसी में ही करूँगी, क्योंकि आजकल जो टेम्परेचर है ना हद से ज़्यादा ह्यूमिड। जी हमारे एक फ्रिज में था, बाकी तीन ये हैं, तो हमारे जो हैं वो चार बेंटोस जो हैं वो कर crumb coat हो चुके हैं। होपफुली आपको मेरी आज के टिप्स ट्रिक्स पसंद आई होंगी, और अगर कोई फ़ायदा मिला हो आप लोगों को तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, और अपनी ओपिनियन ज़रूर बताइएगा। अपना ख्याल रखिएगा। टिल then अल्लाह हाफिज़।